आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया है। इसमें बोला गया है पार्टिकल है मूव कर रहा है under the effect of a force जो F equals to C into S दिया गया है, सी कोई कांस्टेंट होगा और एस हमारे पास एक्चुअली में ये पोजीशन दिखाया गया है। तो बोल रहा है कि from S equals to zero से S equal to S one तक जाता है तो वर्क डन कितना कर, करना पड़ा होगा, ठीक है। तो देखिए वर्क डन जो होता है वो क्या होता है, आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए। अगर कोई पार्टिकल है वो मूव कर रहा है, अगर यहाँ से यहाँ तक इसकी डिस्प्लेसमेंट होती है, ठीक है, एस, और इस पर अगर कोई force एफ लगता है, ठीक है, तो जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, force into displacement in the direction of force होता है। Displacement in the direction of force लेते हैं हम लोग, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ force. तो अगर कहीं पे F equals to C into S लग रहा है तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए, डी डब्ल्यू मतलब work done for small time के लिए हम लिखेंगे तो एफ इन या स्मॉल डिस्प्लेसमेंट के लिए तो क्या लिखेंगे, एफ इंटू डी एस लिखेंगे, ठीक है, या एफ डॉट डी एस भी होता है वर्क डन इक्वल्स टू, ठीक है, ये रिलेशन आपको पता होनी चाहिए। तो अगर ये इनकी डायरेक्शन देखो, ये भी एस के अलोंग चल रहा है और ये हमारे पास भी जो एस की वैल्यू दे रखी है, तो ये जो एंगल हो जाएगा वो जीरो डिग्री हो जाएगा, तो ये एफ इंटू डी एस के बराबर आ जाएगा। तो ये हो गया डी डब्ल्यू। हम सपोज करते हैं वर्क डन जीरो से डब्ल्यू तक कर रहे हैं, मतलब इनिशियली जीरो वर्क डन लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो ये एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सी इंटू एस, और ये हो जाएगा डी एस, और कहाँ देखो जीरो से एस इक्वल टू जीरो से S equal to S one तक, ठीक है, एस इक्वल टू जीरो से S equal to S one तक इसको इंटीग्रेट करना है। तो यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे तो जो डब्ल्यू डी डब्ल्यू की वैल्यू डब्ल्यू आ जाएगी, डब्ल्यू माइनस जीरो, सी तो कांस्टेंट है, और एस की इंटीग्रेशन क्या हो जाएगी, एस स्क्वायर बाई टू, ठीक है, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक, जीरो से एस वन तक, क्योंकि देखो x to the power n d x का जो इंटीग्रेशन होता है वो x to the power n plus one upon n plus one होता है, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग ये चीज़ें आ रही है। तो ये आ जाएगा एस वन का square minus zero upon two, तो जो वर्क डन आएगा हमारे पास वो कितना आ जाएगा, हाफ सी एस वन का स्क्वायर आ जाएगा, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो वर्क डन कितना करना पड़ेगा, हाफ सी एस वन का स्क्वायर, और ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी और ये सॉल्यूशन भी क्लियर हो गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।